हलो दोस्तों कैसे हो स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल एंड वेस अकेडमी पर मैं नरिंदस से सोटी है फिर से आपकी सेवा में हाजिर हूँ एक बहतरीन सेशन लेकर देखिए आज अपन बात करेंगे कल से जो संक्याओं पर आधारीत प्रसंत है उनके कुछ बच बात करते हैं जैसा कि अपन सेशन के बारे में बात कर रहे थे कि जो अनुपात समानुपात का टोपिक है उन पर जो संक्याओं पर आधारीत परने वाले परसंत होते हैं उनके बारे में अपन अध्यन कर रहे थे ठीक है तो देखिए इन परसंतों की कुछ प्रोब्लम्स अ से 20, 17, 16, 43, 89 में जोड दिया जाए तो वे प्रतेक संख्या समानुपाती हो जाए ठीक है ऐसा क्यूशन बना भाई आप लोगों के सामने तो इस क्यूशन को कैसे डील कर सकते हैं कि 7, 16, 43, 89 में क्या जोड जाए तो देखिए अपने पास में तीन रास्ते हैं इस पर जाने के एक तो क्या है कि ओप्षन से सीधा रख रख के देख लीजिए ठीक है तो उसमें भी बहुत ज्यादा टाइम जिस्त होने वाला है दूसर जो कंसप्ट होता है प्रतेक में एक्स जोड के भाईये पदों का गुणन फल और मद्य पदों का गुणन फल बराबर कर दीजिए यानि कि उस कंडिशन के इसाप से करेंगे तो देखिए यहां क्या होगा पहली संक्या में तो एक्स जोड देंगे दूसरी में 16 प्लस एक् 43 प्लस एक्स चोथी जो होगी 89 प्लस एक्स ठीक है अब क्या होगा इनमें भाईये पदों का गुणन फल होगा बराबर किसके मद्य पदों के गुणन फल के बराबर तो यह बन जाएंगे भाई साब दो दीज़ात समीकर्ण ठीक है दूसरा होगा 16 प्लस एक्स 45 प्लस एक्स ठीक है तो देखिए अगर इतना ही टाइम होता अपने पास में एक्जाम में करने के लिए तो देखिए अपना कोई भी क्यूशन अपन छोड़ते नहीं तो बच्चो इस कंसेप्ट के द्वारा इस क्यूशन को नहीं शोड ठीक है समानुपात का जब भी आपको नाम सुनें तो आप एक कंसर्प ध्यान में रखेगा कि भाई ये फदों का गुणनफल होता है मध्य पदों के गुणनफल के बराबर ये तो सब लोगों को पता है उसके आगे की बात करता हूं देखिए इन चीजों को हटा देता हूं म भाई ये पदों का गुणनफल तो भाई ये पदों का गुणनफल तो कितना होगा भाई साथ गुणा नो सोरी उन्हें सी गुणा साथ ठीक है और मद्य पदों का गुणनफल होगा तैयालीज गुणा सोल है ठीक है अब क्या करूं जब भी ऐसी कंडिशन आये तो ध्यान जब भी संख्या क्या कुछ जोडने या गठाने पर समानुपाती पूछी जाएं तो उस कंडिसन में क्या करना है सबसे पहले तो दियू ही संख्यां को ही भाईये पदर उमद्दे पद मान लेने है ठीक है तो मान लिए भाई 89 गुणा 7 और 43 गुणा 16 इनका अंतर ले लेना है ठीक है भाईये पदों का गुणनफल और मद्दे पदों के गुणनफल का अंतर ले लेना है और नीचे भाग देदेना है भाईये पदों का योगफल और उसमें से मद्दे पदों का योगफल कितना हो जाएगा 16 प्लस तहीं आलेज ठीक है अब इसमें प्लस या माइनस का कोई चक्र नहीं होगा जो भी संख्या निकालनी है इस कंसेप्ट के द्वारा हो जाएगा तो ये तो क्या हुआ भाईये पदों का गुणनफल माइनस मद्दे पदों का गुणनफल ठीक है नीचे क्या होगा भाईये पदों का योग और माइनस मद्दे पदों का योग ठीक है देखिए यहाँ इसका अंतर यहाँ इसका अंतर जो भी संख्या प्लस या माइनस में आएगे उसका कोई चक्र नहीं होगा चाही तो प्लस में आए रिजाएट चाही तो माइनस में ठीक है, तो यहां से देखते हैं, अपन क्यूशन को हल करते हैं, तो देखिए, 89 को 7 से गुणा करेंगे तो 7, 9, 63, 7, 7, 7, 49, 6, 55, 553 तो भाही ये बदों का गुणन फलाया, उसमें से गठा दिये किसको 43 गुणा 16 को, 16, 48, 16, 64 और 4, 68, ठीक है, बटे, 89 और 7 कितना होता है? ठीक है, 86, इसमें से गठा देंगे कितने को 59 को, ठीक है, तो 59 को गठा आया, तो देखिए, उपर तो क्या बच गया भाही, 553 में से 688 को गठाएंगे या फिर 688 में से 553 को गठाएंगे माइनिस का निचिन लगा देंगे तो 8 में से 3 को गठाएंगे तो कितना बचेगा? 5 8 में से 5 को गठाएंगे तो कितना बचेगा भाई? 3 6 में से 5 को गठाएंगे तो कितना बचेगा? 1 ठीक है तो संख्या बची माइनस का 135 अब 86 में से 69 सीधा सीधा जा रहा है कितनी बार 27 बार ठीक है तो रिजल्ट निकल के आया कितना भई माइनस का 5 मैंने कहा प्लस माइनस का कोई चक्कर नहीं होगा जो भी रिजल्ट आएगा वही संख्या होगी उसे प्लस में रखके रख लेंगे चाहे तो गठाने की बात आये तब भी यही कंसेप्ट लगाना है ठीक है तो प्लस 5 हुआ तो कोई निसित संख्या 7,9,11 और 15 में से गठाई जाए तो पढ़ना में संख्या समानुपाती हो जाती है तो संख्या गठाई जाती है कौन सी संख्या गठाई जाती है देखिए क्योशन को हल करते हैं क्योशन को हल किस प्रकार से करेंगे अभी अपन ने देखा था कि भाई पदों का गुणनफल और मद्य पदों का गुणनफल उसमें भाग दे देना है भाईय पदों का योगफल और उसमें से मद्य पदों का योगफल जो भी अंतर आएगा ठीक है चाहे तो प्लस में आए रिजल्ट चाहे तो माइनस में आए जो अड़ी या गठाई उई संख्या के बराबर होगा ठीक है तो भाई क्यूसन को हल करते हैं भाईय पदों का गुणनफल तो यहां से भाईय पदों तो पंद्रह और साथ हो गई तो कितना हो गया पंद्रह साथ को गुणा करेंगे तो 105 ठीक है मद्धे बद्धों का गुणान फल तो 11 को 9 से गुणा कर देंगे कितना बनेगा भाई निन्यान बटे 15 और 7 को जोड़ेंगे तो 22 और 9 और 11 को जोड़ेंगे तो कितना 20 ठीक है तो result निकल के आया सामने क्या भाई 105 में से 99 गठाएंगे तो 6 बचेगा 22 में से 20 को गठाएंगे तो 2 बचेगा result निकल के आया कितना 3 ठीक है तो मैंने कहा चाहे तो plus का result आता तब भी वही बाती चाहे minus का आता तब भी वही बाती ठीक है तो गठाने की बात आई तो देखे क्या हो गया भाई 3 ठीक है अनुपाती हो जाएंगी देखिए 7 में से 3 को गठाएंगे तो कितना बचेगा 4 9 में से 3 को गठाएंगे तो कितना बचेगा 6 ठीक है तो देखिए अनुपात बना लेते हैं 4 अनुपात 6 यानि कि इन दोनों का रेशयो होगा 2 अनुपात 3 समानुपात ठीक है 3 गठाएंगे 11 में से तो 8 बनेगा 3 गठाएंगे 15 में से तो 12 बचेगा तो इनका रेशयो भी कितना होगा 2 अनुपात 3 क्योंकि जब भी बात होती है समानुपात की तो समानुपात में क्या होता है कि पहले 2 पदों का जो relation होता है वही आखरी 2 पदों का relation होगा ठीक है तो पहले और दूसरे पद में relation हुआ 2 अनुपात 3 का तो तीसरे और चोथे में जो relation होगा कैसा होगा 2 अनुपात 3 का ठीक है जहां तक मैं समझता हूँ किसी भी बच्चे को यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चीए आगे के क्यूशन के बारे में आपन बात करता है देखे तीन कक्षाओं के विद्यार्थियों की संख्या का अनुपात 2 अनुपात 3 अनुपात 5 है ठीक है भाई लिख लेता है संख्या और 3 कलासे है 1st कलास 2nd कलास और 3rd कलास ठीक है उनकी संख्याओं का अनुपात है 2 अनुपात 3 अनुपात 5 ठीक है अब क्या होता है कि प्रतेक में कुछ न कुछ जोड़ दिया जाता है तो बन जाती है 4 अनुपात 5 अनुपात 7 ठीक है तो देखिए पहले तो अपना जो फर्ज होता है वो ये देखते हैं कि पहले भी और बाद में भी अनुपात का जो अंतर है वो समान है क्या पहले और दूसरे में पहले अनुपात का अंतर है तो 1 और दूसरे का अंतर है 2 तो यहां भी अंतर है 1 और 2 का ठीक है पहली जो concept थी वो तो होगी clear ठीक है जो check करना था वो अपन ने कर लिया अब देखते हैं इधर से इधर check करना है पहले तो और फिर check करना है इधर से इधर ठीक है तो check करेंगे 5 से 7 तक चले 2 बड़ा 3 से 5 तक चले 2 बड़ा 2 से 4 तक चले 2 बड़ा ठीक है तो देखे इंडायरेक्ट रूप से value होती है वो तो होती है ratio के अंदर तो indirect रूप से तो परतेक में कितना बढ़ रहा है दो ratio ठीक है डायरेक्ट value कितनी है भाई 40 ठीक है तो 2 ratio की value 40 है तो हर एक एक की value कितनी हो जाएगी 20 ठीक है अब उसने कहा कि प्रारम में कुल विद्यार्थियों की संख्या ठीक है तो प्रारम में कुल विद्यार्थियों की संख्या कैसे निकाल सकते हैं इंडारेक्ट वेल्यू के बराबर डारेक्ट वेल्यू रखकर अपन मान निकाल सकते हैं प्रारम में कुल विद्यार्थियों की संक्या देखें, यहां से देखते हैं, दो और तीन, पांच, पांच और पांच, दस, ठीक है, तो कितना रेश्यो हो गया है वई, प्रारम में तीननू जो कक्सा थी, उनमें विद्यार्थियों की संक्या दस रेश्यो थी, एक रेश्यो की value 20 होती है तो कुल मिला के प्रारम में कितने विद्यार्थी थे 200 विद्यार्थी थे ठीक है तो इस प्रकार से अपने इन क्योशनों को हल करेंगे तो कौन से option में है 200 विद्यार्थी option number B में ठीक है तो विद्यार्थियों बताईएगा कैसा लगा प्राज का session अगर session पसंद आये तो करपया जादा से ज्यादा लाइक करें share करें करपया comment कर के जरूर्ड बताएं कि जिए speed है उसको कम करनी है ज्यादा करनी है जो समझाने का तरीका है उसको और modify करना है या फिर इस से कम यानि की इजी वे में समझाना है तो कर पर ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए ठीक है आप सभी लोगों का धन्यवाद एन्वेस चैनल पर बने रहने के लिए थैंक्यों आलफ गाइच